नमस्कार साथियों, शाला दर्पण से वर्कबुक का वितरण आपने किया है और रिपोर्ट में यदि आपके 100 परसेंट या 100 प्रतिशत से अधिक वितरण अधिकारी महोदय बता रहे हैं तो मैं RAM NIWAS MEHRA आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप वर्कबुक का वितरण का डेटा सही कैसे करेंगे उसी की जानकारी। तो साथियों, हमेशा की तरह मेरा आपसे सबसे पहले निवेदन रहेगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और घंटी वाला बेल आइकन को दबाकर आल पर भी क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट कंटेंट मैं चैनल पर आपकी सहायतार्थ लेकर आता रहता हूं। तो चलिए साथियों, देख लेते हैं संपूर्ण प्रक्रिया स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले आपको आपके विद्यालय को लॉगिन कर लेना है। इस तरह का होम पृष्ठ आपके सामने आएगा। अब यहाँ आपको एक टैब उपलब्ध करवाई हुई है योजनाएं की, तो आपको इस पर अब क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप उक्त टैब पर क्लिक करेंगे आपके सामने अन्य ऑप्शन यहाँ खुलकर आ जाएंगे। तो आपको एक ऑप्शन यहाँ मिल जाएगा निःशुल्क पाठ्य पुस्तक ऑब्लिक कार्य पुस्तिका, तो आपको इस ऑप्शन पर अब क्लिक कर लेना है। अब जैसे ही आप उक्त ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और ऑप्शन आपके सामने यहाँ खुलकर आएंगे। तो यहाँ सबसे अंत में आपको ऑप्शन मिल जाएगा वर्कबुक विद्यार्थी वितरण, तो अब इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। अब इस तरह की इंफॉर्मेशन आपको नीचे की ओर खुलकर मिलेगी। तो आपके जिस भी कक्षा में 100% से अधिक वितरण बताया जा रहा है उस कक्षा को आपको यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। तो आप यहाँ क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने क्लास की इन्फॉर्मेशन खुलकर आ जाएगी। तो अब आपको यहाँ से मैंने पहले ही बता दिया कि जिस कक्षा में आपका 100% से अधिक वितरण है उसी कक्षा का चयन आप यहाँ से करेंगे। मैं एग्जाम्पल के रूप में यहाँ कक्षा 5 सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ नीचे वर्कबुक सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा, तो आप यहाँ क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने वर्कबुक का नेम आ जाएगा और उसे आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। अब आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा गेट डेटा का, तो इस पर अब आपको क्लिक कर लेना है। अब इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपके सामने यहाँ खुल कर आएगी। हो सकता है आपको यहाँ स्टॉक जो आपका अवेलेबल है वो कम दिखाई दे, तो आप डिस्ट्रीब्यूट भी नहीं कर पा रहे हैं। और ऐसा क्यों हो रहा है, 100% से अधिक वितरण आपके विद्यालय में क्यों बताया जा रहा है, उसका कारण ये है कि हो सकता है कि जब आपने पहले ही बच्चे को वर्कबुक वितरण कर दी हो, लेकिन फिर बाद में बच्चा टीसी लेकर चला गया है। ऐसी कंडीशन में आपको यहाँ स्टॉक आपका सही नहीं बताएगा, तो आपको यहाँ आना है नीचे की ओर। यहाँ आपको एक ऑप्शन अवेलेबल करवाया हुआ है, आपको यहाँ ऊपर कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। जो डेटा आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं इनमें आपको किसी तरह से चेंजेस नहीं करना है, सिर्फ आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा सेव ऑल का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन डिस्प्ले हो जाएगी और आपको यहाँ कहा जाएगा वर्कबुक डिस्ट्रीब्यूशन डन सक्सेसफुली।
तो आपको जो एक क्लोज का ऑप्शन यहाँ मिल रहा है, इस क्लोज के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ये पॉपअप आपके सामने से हट जाएगा और जब आप फिर चेक करेंगे आपके विद्यालय में स्टॉक कितना है तो यहाँ चेंजेस आएगा। मैंने मेरे विद्यालय का पहले ही रिसेट कर दिया है, इसलिए मुझे ऑलरेडी यहाँ तीन, मैंने आपको जब बताया जब भी तीन है और अभी भी तीन दिखाई दे रहा है। लेकिन आप ऐसा ये जो कार्य करेंगे, जो प्रक्रिया मैंने वीडियो में बताई उसे अपनाएंगे तो आपका जो स्टॉक है यहाँ से सही हो जाएगा और आपका जो हंड्रेड परसेंट से अधिक वितरण बोल रहा था वो भी आपका सही हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद साथियों। कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके अवश्य बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा और क्या वीडियो ने आपकी हेल्प की या नहीं की। मिलते हैं साथियों अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।